नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं सभी अच्छे होंगे। सभी को गुड मॉर्निंग। इंतजार युवा कर रहा है एक सरकारी भर्ती का कि कब शिक्षा विभाग में REET first grade second grade आए और वो अपना सपना है एक सरकारी नौकरी पाने का, वो पूरा कर सके। इसी बीच चुनावी दौर भी चल रहा है, जिसके चलते भर्तियां अटकी हुई हैं और भर्ती में कुछ नए नियम के तहत बदलाव के होने के भी आसार नजर आ रहे हैं। तो आज के वीडियो में रीट की चर्चा करने वाले हैं। बिल्कुल रीट को लेकर कुछ नए अपडेट्स, कुछ बातें सामने आ रही हैं। क्या वास्तविकता में ऐसा होने वाला है, होगा तो कब तक होगा और क्या होने वाला है, इस पूरे <clears throat> मुद्दे पर हम बात करने वाले हैं। इंपॉर्टेंट रहेगा ये वीडियो आप सभी के लिए। I hope कि मैं आपको आपके सवालों का जवाब दे पाऊंगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आने वाले समय में आपको हर भर्ती परीक्षा से जुड़ी हुई जानकारी और उसकी तैयारी भी दोस्तों यहाँ करवाई जाती है। चलिए बात करते हैं। <clears throat> देखिए, चुनावी दौर है। एक बात मैं आपको फिर बताना चाहता हूं आगे बढ़ने से पहले, जो भी स्टूडेंट रीट की तैयारी कर रहा है, सेकंड ग्रेड की तैयारी कर रहा है या फर्स्ट ग्रेड की, शत प्रतिशत मैं आपको बता देता हूं, चुनाव जैसे ही कंप्लीट होगा, आफ्टर चुनाव बहुत जल्द तीनों वैकेंसी आपको देखने को मिलने वाली है। तो अपनी तैयारी में कतई ढिलाई नहीं बरतनी है। ये बात की गांठ बांध लो कि भर्ती 110% आएगी। अब भले वो नए नियम पर हो या पुराने पर, भर्ती 100% होगी। और जहां तक फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड की बात जो है ना, वो पुराने पैटर्न पे ही होने की संभावना ज्यादातर रहेगी। इस बात को ध्यान करना। रीट में आसार जरूर बदलाव होने के, निश्चित रूप से रीट में आसार जरूर। बात करते हैं, आ जाओ। टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, सारे अपडेट्स या जो भी कटिंग वगैरह है वो सारा कुछ यहां आपको मिल जाएगा, याद से ज्वाइन कर लिया करें, ठीक है। आज का ही ताजा अपडेट आपके सामने आ गया होगा, देखते हैं। मंत्री, शिक्षा मंत्री जी कहते हैं कि तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती एक ही परीक्षा करवाने का प्रस्ताव। देखो, अभी तक मुहर नहीं लगी है, वास्तविकता पे इस पे काम हुआ नहीं है, ये काम होने की संभावना जताई जा रही है, ये बात बोली जा रही है कि देखो, किसी भी भर्ती के लिए एक युवा क्या करता है, अलग अलग एग्जाम देने पड़ते हैं। अब जिसके चलते समय भी काफी ज्यादा लगता है, सरकार का भी एग्जाम कंडक्ट अलग अलग करवाते हैं तो सरकार का भी खर्चा आता है, और पेपर लीक जैसा प्रकरण भी दोस्तों ज्यादातर होता रहता है। इन सभी पर विराम लगाने के लिए सरकार कुछ नया कर रही है। तो रीट में क्या है, <clears throat> मंत्री जी के प्रस्ताव पर सरकार अगर मुहर लगा दे, यानी देखो धुआं तभी तो उठता होगा, कहीं ना कहीं तो कुछ आग लगी है, ठीक है। 10 लाख बेरोजगारों को मिलेगी राहत, यानी कुछ बात हुई है तभी ये छपकर यहां पर आया है, तभी शिक्षा मंत्री जी के मुंह से बात निकली है, कुछ ना कुछ तो खिचड़ी पक ही रही है, ये बात मान सकते हैं। जहां तक मैं आपको बताना चाहूंगा कि फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड के लिए अभी कोई बदलाव की आशंका नहीं है, रीट में होने की संभावना रहेगी। देखो भैया, आपको पता है कि रीट जैसे एग्जाम में हम आपको थोड़ा ब्रीफ कर देता हूं कि रीट पहले हुआ करता था, रीट पात्रता, फिर वो सिस्टम आया मेरिट बेस पे कि रीट के 70% लेंगे, 30% ग्रेजुएशन के जोड़े जाएंगे। वहां पर भी पेच फंसा, पुराने विद्यार्थी ज्यादा लग रहे थे, इस प्रकार से काफी झमेला पला। फिर उसको चेंज करके <clears throat> बदला गया किसमें, दो परीक्षाओं में। रीट पात्रता करो, रीट पात्रता को क्वालिफाई करने के बाद में एक मुख्य परीक्षा होती है, उसको पास करो, तब जाकर फिर 15 गुना विद्यार्थी लिए जाते हैं। उसके बाद फिर वो एक नंबर की लिस्ट आती है एक, फिर आपका सिलेक्शन, यानी इस प्रोसीजर में एक लंबा टाइम लग जाता है। स्टूडेंट भी क्या हताश हो जाता है, अभी कितनी की तैयारी करें, पहले पात्रता कर लें, फिर मुख्य परीक्षा, फिर 15 गुना का रिजल्ट इंतजार करो, फिर एक गुना का, फिर बाद में, मतलब एक लंबा प्रोसीजर। इस बीच पेपर लीक होने के प्रकरण भी ज्यादा बढ़ चुके हैं। इसके तहत रीट के अंदर बहुत ही शानदार बात, जहां तक रीट 2024 होने वाली है, जिसके इंतजार में एक तो पात्रता परीक्षा का इंतजार कर रहे हैं और एक मुख्य परीक्षा का। मुख्य परीक्षा का जहां तक बात आ रही है कि मुख्य परीक्षा अब होने की संभावना नहीं है, केवल एक पात्रता परीक्षा होगी, यानी पात्रता एग्जाम को महत्व दिया जाएगा। यह बात बोली गई है कि रीट पेपर लीक होने के बाद पिछली सरकार ने तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती के लिए दो परीक्षाओं का फॉर्मूला लागू किया। पिछली सरकार ने क्या किया कि दो पेपर का सत्ता बदलने के बाद अब शिक्षा मंत्री मदन दिलावर ने प्रथम श्रेणी व्याख्याता से तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती तक के लिए एक परीक्षा कराने के संकेत दिए। देखो रीट, मैं फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड की बात नहीं कर रहा, उसमें बदलाव होने के चांसेस अब नहीं है, लेकिन रीट एक, एक ऐसा एग्जाम है जैसे ही सरकार बदलती है, ध्यान करना, जैसे ही सरकारें बदलती है तो रीट का पैटर्न भी बदल जाता है। तो रीट का पैटर्न बदलने की संभावना यहां पर आ, <clears throat> सामने आ रही है, क्योंकि कांग्रेस अलग करती है, बीजेपी अलग करती है। इस बीच अंदेशा भी हो गया है, बातें निकल कर सामने आ रही हैं, तो रीट का पैटर्न मेरे हिसाब से बदला जाएगा। शिक्षा मंत्री के इस प्रस्ताव पर मुहर लगी तो 10 लाख बीएड और बीएसटीसी डिग्रीधारकों का प्रथम, द्वितीय, तृतीय श्रेणी करने वाले अभ्यर्थियों को राहत मिलेगी। दो परीक्षाओं से नौकरी में सरकार का मानना है कि शिक्षक भर्ती की दो परीक्षाओं में फार्म बेरोजगारी की परेशानी बढ़ती है। तृतीय श्रेणी भर्ती की तैयारी करने वाले अभ्यर्थियों को पहले रीट सफल हो फिर बाद में अलग अलग एग्जाम देने पड़ते हैं। देखो टाइम भी ज्यादा लगता है, एक लंबा पीरियड हो जाता है तो बच्चा भी निराश हो जाता है, पेपर लीक का प्रकरण। तो रीट के अंदर बदलाव होने की, यानी अब क्या है, अब देखो यहां पर 2000 अंक निर्धारण में थोड़ा मैं जूम कर देता हूं, आपको दिखाई दे जाएगा। <clears throat> ये देखो कि 2012 में आर टेट के 20% अंक लिखित परीक्षा के अंकों में जोड़कर जिला स्तर पर मेरिट बनती थी। ये 2012 की बात है। 2012 में क्या था कि 20% अंक लिखित परीक्षा के लिए जाते थे, बाकी जोड़कर जिला मेरिट बनाई जाती थी। फिर 2013 में क्या हुआ, आर टेट के 20% अंक मेरिट में जोड़े गए। 16 में क्या हुआ, 70% रीट के लिए गए और 30% स्नातक का वेटेज लिया गया। ये था। बाद में दो परीक्षाएं कर दी, अब दोबारा से क्या है, एक परीक्षा की आ रही है, तो अब सर कैसे होगा? देखो इसमें यह हो सकता है कि रीट पात्रता को महत्व तो दिया ही जाएगा, रीट पात्रता तो देनी पड़ेगी। अब मेरी बात को ध्यान से सुनना, जिनकी रीट पात्रता क्लियर है वो खुश हो रहे हैं मन में कि हमारी तो क्लियर है, आजीवन वैधता है, अच्छी बात है, लेकिन कंपटीशन भी कड़ा होने वाला है ना, बात करेंगे। <clears throat> कई बार तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती का फॉर्मूला 2003 में भर्ती जिम्मा जिला परिषद को दिया गया, से आरपीएससी को दे दिया था। चार में आरपीएससी ने पहली शिक्षक भर्ती कराई, नौ में निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा अधिकार लागू, ग्यारह में रीट परीक्षा हुई, बारह में आरपीएससी जिला परिषद वापस दे दिया गया, सोलह में आरटेट खत्म कर दी, बाईस में रीट को पात्रता परीक्षा घोषित किया और अब रीट अन्य परीक्षाओं के आधार पर चयन होता है। यानी रीट के अंदर हर बार बदलाव होता है जैसी सरकार बदलती है, तो इस बार भी रीट में बदलाव होने की संभावनाएं ज्यादा है, ध्यान करना। अब होने वाला क्या है इस बात को मैं समझा देता हूं। देखो रीट अब मेन परीक्षा या कुछ मान लो पात्रता परीक्षा, पात्रता परीक्षा दोस्तों इंपॉर्टेंट है। क्यों है? क्योंकि जब पैटर्न बदला जाएगा तो ये क्या कह रहे हैं, इनका कहना है कि मुख्य परीक्षा नहीं होगी, यानी दो पेपर नहीं होंगे। इसका मतलब मुख्य परीक्षा को खत्म किया जा रहा है, यानी पेपर एक होने की बात बोली गई है, पेपर एक होगा ये बात बोली जा रही है। तो देखो हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, मैं आपको फिर कह देता हूं, इसमें आधे तो सहमत होते हैं इस बात से, आधे लोग असहमत होते हैं। कमेंट में आप बताना कि क्या चाहते हो, क्या बात सही है, आप सहमत हो एक परीक्षा से। जहां तक मेरी बात है, मैं क्या चाहता हूं, देखो जहां तक मेरा मानना यह है कि एक बेरोजगार युवा जब तैयारी करता है ना, उसके पास समय भी कम होता है, गृहस्थी में फंसा हुआ आता है, खर्चा पानी चलाना भी बड़ा मुश्किल होता है। वहां दो दो पहले पात्रता दो, छह सात महीने पात्रता में लग जाते हैं, फिर ये पास होती है, उसके बाद में छह सात महीने फिर दोबारा मुख्य परीक्षा की तैयारी करो, फिर इसमें छह सात, ऐसे करके लगभग दो से ढाई साल एक एग्जाम ले लेता है। अब बेरोजगार बेचारा युवा दो से ढाई साल कैसे खर्चा मैनेज करेगा? एक ही एक थर्ड ग्रेड का एग्जाम इतनी बड़ी कोई परीक्षा नहीं है। तो काफी सारी समस्याएं स्टूडेंट के फेवर में देखें तो बहुत सारी है। इस बीच पात्रता परीक्षा दोनों में से एक ही करवाई जाएगी, उसे पात्रता ही बोला जाए। उसके बाद में डायरेक्ट सिलेक्शन होगा। अब कैसे सिलेक्शन होगा, चेंज कैसे हो सकता है? अब आने वाले जो चेंज मेरे हिसाब से तो यही होने वाला है कि पात्रता के कुछ अंक मेरे हिसाब से 80% पात्रता के लिए लिए जाएंगे या 20% ग्रेजुएशन के लिए जाएंगे। ठीक है, अब ये क्या करते हैं इनके ऊपर है, जो मैं तो पिछले पैटर्न के हिसाब से बता रहा हूं, लेकिन यहां क्या, यहां पे भी गड़बड़ हो सकती है। कैसे कि पहले जो पुराने स्टूडेंट थे ना, उनके ग्रेजुएशन नंबर कम थे। आजकल विद्यार्थी पढ़ते भी हैं, सोर्सेज ज़्यादा तो नंबर काफ़ी ज़्यादा बनते हैं। तो इस बीच इनको, इसको महत्व देते हुए कुछ क्या पैटर्न बदलते हैं वो डिपेंड करेगा गवर्नमेंट के ऊपर। लेकिन यहाँ पर क्या हो गया है, ये बात कंफर्म हो गई है कि ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गई है, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गई है। यानी आपका प्रश्न पत्र मैं आपको बता देता हूं कि प्रश्न पत्र होगा वो डेढ़ सौ नंबर का होगा, डेढ़ सौ नंबर का होगा। जहां तक आपको पता है कि कोई भी <clears throat> S C S T या यूं कह सकते हैं एक मिनिमम क्राइटेरिया मान के चलें तो आपको साठ प्रतिशत लाना होता है, यानी नब्बे अंक लाने होते हैं। तो नब्बे अंक लाओगे तो पास होते हैं। लेकिन यहां पर अगर इसको मेन परीक्षा करेंगे, एक एग्जाम कराएंगे तो इसके बिहाफ पे सिलेक्शन लेंगे तो मेरिट बनेगी नंबर पर। तो इसका मतलब है इसके नंबर है इंपॉर्टेंट हो गए भाई साहब, इसके नंबर। अब जिसके नब्बे अंक है वो तो सिर्फ पात्रता परीक्षा पास ही तो करेगा, सिलेक्शन की दौड़ में तो नहीं है वो। अब होगा क्या, जो आप खुश हो रहे थे, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनके नब्बे प्लस हैं, कई एक सौ दस प्लस हैं, कई एक सौ बीस प्लस हैं, कई एक सौ पच्चीस प्लस हैं। अब फायदे वाला कौन है? ये दो फायदे वाले हैं, ठीक है। लेकिन यहां पर जितने ज्यादा नंबर आप इसमें लेके आओगे तभी तो बेनिफिट होगा। आगे कितने प्रतिशत, सत्तर परसेंट, अस्सी परसेंट, नब्बे, कितने परसेंट लेते हैं। लेकिन जितने भी आपके नंबर, अब जैसे किसी की पात्रता क्लियर है, वो कहा मैं तो सर पास हूं, भी पास होने से क्या तेरे नंबर है क्या? अब तेरे नंबर एक सौ बीस से कम है ना, तो उसे देनी ही पड़ेगी दोबारा पात्रता, क्योंकि नंबर इंक्रीज करने पड़ेंगे आपको, तब है बात। अब सारे विद्यार्थी के सभी विद्यार्थियों के लिए अगर ये पैटर्न बदलेंगे तो ये इंपॉर्टेंट हो जाती है। अब इसके सिलेबस में भी बदलाव होने की संभावना रहेगी, क्योंकि जब एक परीक्षा करेंगे दोनों को मिलाकर तो कुछ फेरबदल हो सकता है, नहीं होगा तो पुराने वाला पड़ा रहेगा, ठीक है। अब इस बीच करना क्या है, स्टूडेंट को क्या करना, वास्तविकता में देखो तैयारी करनी है बड़ी तरीके से। अब आप थोड़ा सोच के देखो कि पात्रता और मुख्य परीक्षा दो अलग अलग परीक्षाएं थी, इसमें जो कॉमन सब्जेक्ट जैसे साइकोलॉजी है, जैसे हिंदी है, जैसे इंग्लिश है, जैसे संस्कृत है, ये तो आएगी ही आएगी। इसके अलावा स्पेसिफिक अपना सब्जेक्ट है, जैसे किसी का मैथ साइंस है, किसी का हिंदी है, किसी का हिस्ट्री है, जीके वाला एसएसटी है, तो अपने सब्जेक्ट को मजबूत करें। मैं हर बार कहता हूं, आप अपना सब्जेक्ट मजबूत करोगे ना तो फिर बदलाव कैसा भी क्यों ना हो वो तो काम आएगा ही आएगा। अच्छी बात है, दो परीक्षाओं से युवा बचेगा, टाइम बचेगा, एक परीक्षा देगा, लेकिन इस पे किस प्रकार सिलेक्शन लेंगे ये गवर्नमेंट तय करेगी। संभावना है, संभावना है, क्योंकि हर बार जैसे ही सरकार बदलती है रीट का पैटर्न बदल जाता है। तो रीट का पैटर्न बदलने की कगार जो कयावत, वो कयावत होती है क्या, वो स्टार्ट हो चुकी है, ध्यान करना।
अब देखो कब तक क्या, लेकिन जहां तक उम्मीद है कि अब जो पात्रता करवाई जाएगी ये नए रूल्स भी होने के संभव, क्योंकि इसमें कोई ज्यादा बड़ा चेंजेस नहीं। जहां तक फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड की बात है ना, उसके अंदर समय लग सकता, तो वो अब की बार पुराने पैटर्न पे। और मैं फिर बता देता हूं, तीनों के तीनों एग्जाम है, इस बार जैसे चुनाव होगा कंप्लीट। अब युवा, अब कई कहेंगे सर मैं मुख्य परीक्षा की तैयारी कर रहा था, मेरी पात्रता क्लियर है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन दोबारा देनी पड़ेगी अगर आपके अंकों में सुधार करना है। कोई 110 बना के बैठा है तो कोई 120 की, नहीं सर मेरे खूब नहीं, इस वहम में मत रहना, आपको दोबारा तैयारी करनी पड़ेगी, नंबर में सुधार करना पड़ेगा। आपकी बात तैयारी वही कॉमन सब्जेक्ट जो दोनों में पूछे जाते हैं वही दोस्तों आएंगे, तो घबराओ मत। कोई कह रहे सर मुख्य परीक्षा की कर रहे तैयारी, तो किसी की तैयारी करते हो कॉमन सब्जेक्ट है वो कहीं ना कहीं काम आपके आने हैं दोनों में, ऐसे नहीं कि आउट ऑफ सिलेबस हो जाएगा, है ना। कई ऐसे विद्यार्थी जो पात्रता क्लियर है, जो मुख्य परीक्षा की तैयारी कर रहे थे केवल, तो कोई नुकसान तो होने वाला है नहीं। मैथ साइंस इसमें, मैथ साइंस इसमें, हिंदी इंग्लिश इसमें, हिंदी इंग्लिश ऐसे सब में आते हैं, वही चीज़ है, ठीक है। तो रीट की तैयारी आप जबरदस्त कर सकते हैं। और आ जाइए सभी साथी, ये चीज पहले बोला ही गया था, मैंने आपको बताया था। देखो <clears throat> यहाँ शिक्षा मंत्री बोल ही चुके हैं, तो ये जब बार बार बात आ रही है सामने ना, ये जब बार बार बात सामने आ रही है तो कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। हाँ, रीट में मैं ये मान सकता हूँ कि रीट में बदलाव इस बार होने की संभावना शत प्रतिशत रहेगी, बाकी सरकार के ऊपर है। लेकिन फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड जहां तक हमने बात की है, पूछा है इधर उधर से, जो जो नॉलेज रखते हैं इन चीज़ का, अंदर तक जितनी उनकी जानकारी है कि फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड तो आ रही है, लेकिन अब की बार पुराने पैटर्न पे ही होने वाली है, ध्यान करना इस बात को। तो वो तो तैयारी लग रही है। रीट में बदलाव होने के आसार हंड्रेड परसेंट हैं, हो सकते हैं, बाकी गवर्नमेंट के ऊपर है। तो तैयारी लगे रहो। अब करना क्या है, अब फायदा ये करना है कि आप कॉमन सब्जेक्ट ये जिनकी पात्रता क्लियर नहीं है ना, जी जान लगा दो, अच्छे नंबर बनाने, डेढ़ सौ में से जितने ज्यादा लेके आओगे उतना ही ज्यादा फायदा होगा। केवल पास करने से सिलेक्शन नहीं होगा, भले आपके ग्रेजुएशन में कितने भी नंबर क्यों ना हो, इस बात को ध्यान करना है। <coughs> ठीक है, तैयारी कर लो। निश्चित रूप से sk nayak classes है आप सभी के लिए दोस्तों, बढ़िया तरीके से हमारे 22 तारीख से, देखो 22 तारीख से 22 जनवरी से हमने कोर्स को स्टार्ट किया था, जो रनिंग में है, लाइव बैच है, पात्रता और मुख्य परीक्षा का करवाया था। जो बच्चे पात्रता करिए के लिए कर रहे हैं मुख्य परीक्षा, तो कॉमन सब्जेक्ट है, दोनों की चल रही है। रीट पात्रता का अलग से भी चल रहा है, मुख्य परीक्षा का अलग से। अब को ये खत्म होने वाली इसका, अरे तो भाई मैथ साइंस इसमें पढ़ा रहे हैं तो मैथ साइंस इसमें तो भी आती है, है ना। तो घबराने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि मुझे पता है जहां तक लगभग सभी बच्चे हैं दोबारा पेपर देने ही देंगे देंगे। क्यों? क्योंकि नंबर में सुधार करना पड़ेगा अगर एक परीक्षा होती है तो। आज ही तैयारी में जुट जाओ और चुनाव के बाद आपको ये देखने मिलने वाली है शानदार पात्रता, रीट मुख्य जो भी होगा पैटर्न बदलेगा, लेकिन सब्जेक्ट तो नहीं बदलेंगे, पैटर्न ही तो बदलेगा। हम तो सब्जेक्ट पे फोकस कर रहे हैं। मैथ साइंस आपको बढ़िया तरीके से करवाई जा रही है, बहुत ही शानदार डेप्थ में और निश्चित रूप से एक एक प्रश्न पेपर में छपे इस प्रकार की तैयारी करवा रहे हैं। और बाकी पशु परिचर विद्यार्थियों के लिए भी सुनहरा अवसर है। बी भाग की क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं, ठीक है, 22 अप्रैल से दोस्तों स्टार्ट हो गया था। दो दिन तबीयत खराब थी, आज भी है, लेकिन <clears throat> क्लास को करेंगे। डॉक्टर ने मना किया, फिर भी न्यू एमसीक्यू बैच है, पहली क्लास हो चुकी है, यूट्यूब पे भी फ्री है, जाके डेमो चेक कर लेना, ऐप पे भी फ्री है। चलिए अब मैं चाहता हूं कि रीट पात्रता परीक्षा को लेकर आप क्या इस बात से सहमत हैं कि सर एक परीक्षा हो जाए, हम सहमत हैं, और जो चाहते हैं कि सर एक नहीं दोनों ही होनी चाहिए, तो कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दी। चलिए मिलते इसी के साथ, जय हिंद, जय भारत।